कि एक टेल के लिए बहुत ब्रहंदियां यह तील हमेशाक खराब होता है अक्चली टेल खराब नहीं होता है तेल की तो मात्रा आपको निर्धारित करने दिन भर में कि कितनी मात्रा आप खं सक करおन दूसरी छीज कि टेल खंसा परोक कर हो तीसरी चीज कितने महीने में आप तेल बदल रहे हो वो बहुत important है जब आप healthy heart की बात करो तो सबसे important है कि कोई भी एक तेल पे हमें stick करके नहीं रहना जैसे suppose तिल का तेल के लिए भी बोले तो तिल का तेल definitely बहुत फायदे मन्द है लेकिन हम खाली तिल का तेल लेते रहें वो ठीक नहीं है तो आप हर तीन महीने से ideally तो तीन महीने से नहीं हो सके तो चाहे महीने से अपने तेल का टाइप को बदलें कभी आप तिल का प्रयोक करें कभी सोया बीन लें कभी मुफली का ले सकते हैं कभी आप sunflower oil ले सकते हैं क्योंकि हर एक तेल में अलग-अलग composition होता है अलग-अलग fatty acid का composition रहता है हमारे शरीर को सब चीज सम्मिलत चाहिए यह नहीं कि मुझे सिर्फ एक पदार्थ ही चाहिए शरीर को शरीर को सब चीज सम्मिलत चाहिए तो हर तीन महिने से अपना तेल का टाइप बदलें आप पहली चीज दूसरा चीज जो ध्यान में रखने की है कि ऐसा तेल प्रयोग में लें जिसका smoking point ना बहुत ज़्यादा smoking point क्या होता है कि जिस वक्त हम तेल गरम कर रहे हैं तो कम आज पे ही तेल का एकदम धुआ निकलने लग जाए तो वो तेल काम में नहीं लेना कम आज पे जो तेल आपका गरम हो जाए आप छोक लें उसको काम में ले ले वो तेल आपके लिए साहिए तो जिन तेलों का smoking point इस तरीके का हो वही तेल आप काम में लो तो वो आपकी health के लिए जाए क्योंकि आप जैसे ही कम आज पे अगर तेल दुआ निकलने लग गया तेल का माने उस तेल की quality is burn हो गई तो वो तेल आपको काम में नहीं लेना तेल वही काम में लेना जो कम आज पे एकदम नहीं जले दुआ नहीं छोड़े और आपका खाने में प्रयोगा तीसरा चीज की total तेल आप कितना काम में ले रहे हो तेल दिन भर का जो आपका जो normal अगर आप एक healthy heart रखते हैं healthy body है वजन आपका control में सब कुछ ठीक है तो आप 15-20 ml तेल दिन का consume कर सकते हो मारे 3-4 चमच तेल के आप consume कर सकते हो per day per person की बात कर रहे हूं मैं तो वो आपका अगर एक normal lifestyle है weight जादा है या heart आपका affected है या कोई दिल का बिमारी है यह सब चीज़े होती है तो तेल का quantity फिर आपका कम हो के depend करता है कि आपकी कौन सी city है उसके उपर तो यह चीज़ बहुत important है दियान रखना है कि कौन सा तेल कितने समय तक प्रयोग कर रहे हो कितनी मातर में प्रयोग कर रहे हो यह तीन चीज़े आप दियान रखोगे तो it is very friendly तो यह चीज़े बड़्योड कर रहे हो